हिंदुस्तान में देश प्रेमियों की कमी नहीं है, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जिन्हें अपने देश से प्रेम है और ये लोग अपने धर्म के प्रति काफी संजीदा भी हैं। और ये जागरूक लोग आज की तेज दौड़ती भागती जिंदगी के जमाने में भी अपनी धार्मिक धरोहर को संभाल कर रखने के लिए कुछ भी कर गुजरने से गुरेज नहीं करते। कानपुर महानगर में रहने वाले संदीप कुमार सोनी ने हनुमान चालीसा में उल्लेखित प्रसंगों और संदर्भों को एक अलग आयाम देते हुए उसे लकड़ी में उकेरने का सफल प्रयास किया है। कड़ी मेहनत और कठिन परिश्रम से अपने प्रेम को उस लकड़ी के स्क्रैप पर तराश कर संजीदा करने में सफलता प्राप्त की। जिस तरह से हनुमान चालीसा के प्रति आम जनता में आस्था है, उसी तरह से इन शब्दों को एक सूत्र में पिरोकर अपनी महत्वाकांक्षा को पूरा करने में इन्होंने कई वर्षों तक परिश्रम किया है। यहाँ पर आपको ये भी बताते चलें कि सन 2016 में उन्होंने श्रीमद् भगवत गीता के 18 अध्याय को एक लकड़ी में उकेरा था, जिसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को उपहार स्वरूप भेंट कर चुके हैं। उनका कहना है कि प्रधानमंत्री रोजगार योजना से प्रभावित होकर लोगों को रोजगार देने का काम भी कर रहे हैं। उनका कहना है कि लकड़ी पर लिखी हनुमान चालीसा को यूपी के मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी को भेंट की जाएगी और उनसे आग्रह किया जाएगा कि इसको अयोध्या के राम मंदिर में शोभायमान किया जाए।
मैं लकड़ी के अक्षरों से जो है हनुमान चालीसा बनाया हूँ और ये फर्स्ट टाइम नहीं है। इसके पहले 2016 में 8 मार्च 2016 को मैं लकड़ी की पूरी भागवत गीता बनाया था, 18 अध्याय लिखा था। वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को मैं गिफ्ट किया था प्रधानमंत्री कार्यालय जाके। उस समय से लेके फिर प्रधानमंत्री जी की 20 मिनट मुझसे बात हुई। प्रधानमंत्री जी मुझसे कहे कि आप क्या करना चाहते हो संदीप, आप हुनरमंद व्यक्ति हैं, अन्य लोगों को रोजगार दे सकते हैं। तो मैं प्रधानमंत्री जी की बातों से बहुत प्रभावित हुआ और आज प्रधानमंत्री रोजगार योजना के अंतर्गत मैं 10-12 लोगों को रोजगार भी दे चुका हूँ। मेरा उद्देश्य है और अधिक से अधिक लोगों को रोजगार देने का और अपने हुनर को कहीं ना कहीं मैं बीच-बीच में दिखाना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि ये हुनर मेरे पास है, इससे लोग जो हैं जुड़ते जाएं और हमारा जो हाथ हस्तकला है वो प्रचलित हो।
अयोध्या में भव्य राम मंदिर के निर्माण में 1800 करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान है। मंदिर निर्माण की गठित संस्था भी श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट से ट्रस्ट ने ये जानकारी दी। सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर राम मंदिर निर्माण के लिए गठित किए गए ट्रस्ट ने यहां चली लंबी बैठक के बाद ट्रस्ट के नियम और, और कायदों को अनुमोदन भी किया। वहीं उत्तर प्रदेश का हर कलाकार और कारीगर राम मंदिर को और भव्य बनाने की कोशिश की कोई कसर छोड़ना नहीं चाहता है। पंजाब केसरी टीवी के लिए कानपुर से अम्बरीश त्रिपाठी की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।